बिहार में कोरोना संक्रमट तेजी से बढ़ता जा रहा है अब मुख्यमंत्री आवास पर कोरोना वायर्स की एंट्री हो गई है मुख्यमंत्री नितीश कुमार की भतीजी कोरोना पॉजिटिव मिली है उनका इलाज पटना की एम्स में चल रहा है इसके साथ ही पूरे परिवार को होम कॉरिंटीन कर दिया गया है और सब का टेस्ट किया जा रहा है दरसल सीम नितीश कुमार की भतीजी भी सीम आवास में ही रहती है सोमवार को उनकी रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है जिसके बाद उन्हें पटना केम्ज में भरती कराया गया था पूरे सीम आवास को सैनिटाइज किया गया था और परिवार के बाकी सदस्यों को होम कॉरिंटीन कर दिया गया था लेकिन अभी ये सूचना नहीं मिल पाई है कि सीम नितीश कुमार होम कॉरिंटीन है या नहीं सीम नितीश ने 4 जुलाई को ही अपना कोरोना टेस्ट कराया था जिसकी रिपोर्ट नेकिटिव आई थी आपको बता दें कि बिहार में कुरोना मरीजों का आकड़ा 12,000 को पार कर गया है स्वास्त मंत्राले की और से मंगलवार सुभा जारी अपडेट के मताबिक बिहार में कुल मरीजों की संख्या 12,125 है जिसमें 97 लोगों की मौत हो चुकी है कुरोना से अब तक 8,997 लोग ठीक हो चुके हैं जबकि एक्टिव केसिस की संख्या 3,031 है न्यूस डेस